नमस्कार, अज हम बात करेंगे، फंगीसाइड के वारे में, तो आज मेरे पास है BASF का पॉलिराम आप पीचर में एक बार देख पा रहे होंगे , BASFॉलीराम यहां इस एक सब्सक्रासिप्पा, काप इस इसका जो प्लिश आप इसको निश्माइड साना हिता है डबली जीफ़म मतलब पाउडरी शॉल्यूबल मेटी राम सतर परसेंट और अब बात करेंगे कौन-कौन से डिजीज को कंट्रोल करता है तो यह पाउडरी मिल्डियो डाउनी मिल्डियो अरली ब्लाइट लेट व्लाइट जिसको की अगेती जुलसा और पिछती जुलसा भी चिक कंट्रोल करता है और लिफ़िस पॉर्ड ब्राउनी लिफ़िस पॉर्ड लीफ़िस पाउड मतलब पतियां पे जो आप दना दना देखते होंगे दाग लग जाता है और फिर शूक के पतियां घरने लगता इसको करते हैं तो इससे बचाता और जितना फंगस रिलेटे इसका प्रियोग हम कहा कहा कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल हम हर एक साग सब्जी में कर सकते हैं, जैसे टमाटर, मिर्च, बैगन, मटर, सेव, ये सब में इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जितना भी कॉंटेक्ट डिजीज है, जैसे फंगल डिजीज है, उसको ये कंट्रोल करेग और इसके डोज के बारे में गर बात करें तो 400 ग्रम पर एकर फिर से देखने पॉली रांग 400 ग्रम पर एकर इसका इस्तेमाल हम बीमारी आने से पहले भी कर सकते हैं और बाद में भी कर सकते हैं देखिए दो फाइदा होता है अगर हम इसका इस्तेमाल पहले कर रहे हैं तो जो हमें पोधा आने नहीं दो विपाइगा ऑर हमारा मुता स्व्षास्थ है तो फ्वस्थी रहे गुए और जब हम फंड़ स्वाजने की बाद इसका इस्टिमाल कर रहे हैं तो जब भीमारी आ आ गया और फीर हम इसका इस्टिमाल करí तो फ्वभाविक कहें। सब्सक्राइब करते उसका एस्तिमाल करते हैं और सिस्टेमेटिक इसाइड के इंसेक्टिसाइड के अगर बात करें तो बायर का एड्मायर आता है अब इसके बाद करें तो यह एक टैंक में एक पाउच देना है दो ग्राम का एक पाउच आता है एक टैंक में एक पाउच देना है दो ग्राम का एक पाउच है एक टैंक में एक पाउच क्या फिर कमपणी तो रेकमेंट कर दिया कि 12 लिटर में एक पाउच देना है इसी हिसाब से मिसका इस्तेमाल करें और इसका इस्तेमाल हम किसी टोनिक के कर रहे हैं उसके साथ भी इसका हिस्तेमाल हम कर सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल खेती घर को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद